नमस्कार साथियों, जो आज नू मेवात में हो रहा है, मानेसर और गुडगावा में हो रहा है, जिस प्रकार की हिंसा की खबरें आ रही हैं, जिस प्रकार की आगजनी की खबरें आ रही हैं, लोगों के घायल होने की खबरें आ रही हैं, पहली बार हरियाना के हितिहास में ध भार्मिक टकराव की घटना हुई है ये अपने आप में भयावय है हर्याना की आत्मा को चलनी करने वाले हर्द्य विदारक द्रिशे देखने को आई हैं और गुरगावा जैसी मिलिनियम सिटी उसका रास्ता बंद होने की तथा कथित खबरें और जादा चिंता जनक हैं क्यो भाजप्पा जजपा की सरकार जुमेवार है।्ध मुख्यमंत्री शिरी मनओरलाल खटर जुमेवार हैं जो कानून विवस्था पर काबू नहीं कर पा रहे या जान बूझ कर कानून विवस्था को तोड़ने की इजाज़त दी जा रही है। मैं अपील करता हूँ भारती राष्ट्रिय कॉंग्रिस की ओर से दोनों पक्षों को के हिंसा किसी चीज का सोलूशन नहीं हिंसा करने वाले तत्वों के खिलाफ वो किसी भी धर्म या जाती से हो कड़ी कारवाई हो खुद मुख्यमंत्री शिरी मनोरलाल खटर को पूरे मामले का संध्यान लेकर आगे आकर सभी पक्षों को वारता लाप के लिए बुलाया जाना चाहिए और जो व्यक्ति हिंसा के अंदर शामिल पाया जाए उसके खिलाफ कड़ी कारवाही करनी चाहिए मुख्यमंत्री खटर साब हाथ से हाथ धरे बेटे हैं जब से भारतिये जंता पार्टी आई है जजप्पा की सरकार आई है बाजप्पा जजप्पा की सेउट सरकार आई है कभी जाती के आधार पर कभी धरम के आधार पर एक शांती प्रिये प्रांत हरियाना जिसमें कभी जाती है और धार्मिक दंगे नहीं हुए पहली बार पहले जाती है और अब धार्मिक दंगे हो रहे हैं अगर सरकार कानून विवस्ता मेंटेन नहीं कर सकती तो खटर साब और दुशन चोटाला को इस्तीफा दे देना चाहिए सबसे पहली जरूरत है शान्ती बनाए रखने सबसे पहली जरूरत है मुख्यमंत्री सभी पक्षों को टेबल पर बुलाएं वारता लाप करें और दंगाई तत्वों के खिलाब कड़ी कारवाई करें ये जरूरी है ना केवल हरियाना की साख के लिए प्रंतु साथ लगता के इंद्रिय राजदानी दिल्ली है अगर यहीं कानून व्यवस्ता मेंटेन नहीं हो कर पाएगी भाजप्पा जजच्पा तो कहां कर पाएगी इसलिए हरियाना के लोगों और अमन्चैन के लिए मैं अपील करता हूं सब साथियों को शांती बनाए रखें और दंगाईयों क साथ मत दे दंगाईयों पर कारवाई हो और सरकार अपनी जुम्मेवारी और राजधरम जाने धन्यवाद नमस्कार जय है